नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी YouTube चैनल भीम सोने महर में दोस्तों हम आज बात करेंगे विडाल टेस्ट के क्या होता है इसे कब positive माना जाता है और इसे कैसे समझ सकते हैं तो दोस्तों अगर आप हमारी यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकेंट प्रेस कर दें जिससे की आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके तक पहुंचें विडाल टेस्ट क्या है या टाइफाइट टेस्ट क्या है इसे क्योंकि ये रेशियो में होता है और इसे का पॉजिटिव माना जाता है इसे कैसे समझे इसके बारे हम बात करते हैं सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि Typhoid fever क्या है। Typhoid fever इसे enteric fever भी कहते हैं, एक bacterial infection है, जो Salmonela नाम के bacteria से होता है। यह infection हमारे digestive system intestine में होता है। Typhoid के लिए कोन-कोन से left test होता है उसके बारे में बता देते हैं, VidAL test कराते हैं, Typhi dot कराते हैं, Blood culture, stool culture, urine culture और Bone marrow, बिडाल टेस्ट क्या है इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं बिडाल टेस्ट एक सिरोलोजी ब्लड टेस्ट का नाम है जो टाइफाइट फीवर या इंटेरिक फीवर के जाज के लिए किया जाता है जोर्ज फरनार्ड बिडाल निस टेस्ट को खोजा था इसलिए इस टेस्ट का नाम विडाल टेस्ट है इस टेस्ट से टाइफ़ाइट फीवर की कास करने वाले एंटिजन कि अंगेश्ट एक एंटिवाडी बनती उसके बारे में पता लगाया जाता है अब सल्मोनेला बैक्टिरिया दो प्रकार के होते हैं Salmonella, Taffy, S-Taffy और Salmonella, Parataphy, S-Parataphy Salmonella, Bacteria, दो प्रकार के होते हैं उसमें Salmonella, Taffy, S-Taffy के भी दो प्रकार होते हैं दो एंटिजन होते हैं S-Taffy O और S-Taffy H, एंटिजन जिनने T-O या T-H भी कहते हैं Salmonella, Parataphy, S-Parataphy, Salmonella, Parataphy A, एंटिजन और B, एंटिजन अब जान लेते हैं कि Salmonella, Taffy, O, H कितना रेशियो आने पर हम उसे पॉजिटिव मानते हैं कितना रेशियो आने पर उसे नेगेटिव मानते हैं यह दि आपकी बिडाल टेस्ट की रिपोर्ट में Salmonella, Taffy, O, H जिनने H-Taffy, O, H-Taffy, H या T-O, T-H, एंटिजन का रेशियो 1, 1, 6, 0 से कम आता है तो इससे बिडाल टेस्ट नेगेटिव मानते हैं यानि आपको T-Fight Fever नहीं है इसी तरह अगर H-Taffy, O, H-Taffy, H का रेशियो 1, 1, 6, या 0 से 1, 6, 0 तक या उससे अधिक अगर होता है तो T-Fight Positive माना जाता है या माना कि आपको T-Fight Fever है अब इसमें एक Question आता है कि H-Taffy, O, Positive आ गया या H-Taffy, H, Positive आ गया तो क्या होता है अगर H-Taffy, O, Positive आता है इसका मतलब Active Infection है Current Infection है, अभी तुरंद का Infection है और H-Taffy, H, Positive आता है तो Past में Infection है पहले कभी Infection हुआ है, T-Fight Fever हुआ है या फिर Vaccine लिया इसकी वज़े से उसके अंदर Antivodies है इस तरह से हम विडाल टेस्ट को समझ सकते हैं अगर 120 आता है, 140 आता है, 180 आता है तो हम इसे Negative मानते है 160, 1320, 1640 यह आता है तो Positive माना जाता है Thank you